Hello everyone, this is Roshan and welcome to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों को शॉर्टकट folder बनाना, रीनेम करना, restore करना और delete करना बताने जा रहा हूँ। अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें। सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम सबको पता है कि माउस का दो बटन होता है, एक राइट है और एक लेफ़्ट है। तो हम माउस ले लेते हैं और माउस का राइट वाला बटन प्रेस करते हैं। जब प्रेस करेंगे तो यहाँ पे एक न्यू का ऑप्शन आता है और न्यू पे लेके जाएंगे और यहाँ पे folder आता है, folder के ऊपर क्लिक करेंगे और देखिए यहाँ पे ये ब्लू कलर का अंडरलाइन आता है। यहाँ पे अगर हम कुछ भी टाइप करते हैं, मान लीजिए यहाँ पे सी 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 के नाम से टाइप कर देते हैं तो ये ट्रिपल सी के नाम से ये folder बन जाता है। नहीं तो हम क्या करते हैं, एक शॉर्टकट की आता है कंट्रोल शिफ्ट प्लस एन। देखिए यहाँ पे एक और folder बन गया, इसको हम एम एम के नाम से सेव कर देते हैं। देखिए दो folder हो गया। अब हम क्या करते हैं, एक folder है एम एम का और एक folder है सी सी का। ये एम एम का है और ये सी सी का है। हम क्या करते हैं, एम एम वाले folder को रीनेम कर देते हैं। यहाँ पे राइट क्लिक किए और रीनेम का ऑप्शन आया, रीनेम कर दिए और रीनेम करके हम इसको क्या करते हैं, आर आर के नाम से सेव कर देते हैं। यहाँ पे देखिए आर आर आ गया, आर आर के नाम से सेव हो गया। अभी हम कहीं भी, हम अपने डेस्कटॉप के कहीं भी माउस का लेफ़्ट वाला बटन प्रेस कर देते हैं तो ये देखिए आर आर के नाम से सेव हो गया। अगर इसको delete करना होगा तो हम क्या करेंगे, इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक delete का ऑप्शन आता है, delete कर देंगे। देखिए ये वाला folder delete हो गया है। अगर इसको फिर से restore करना है तो हम सबको पता है restore करने के लिए रिसाइकिल बिन में जाते हैं। यहाँ पे रिसाइकिल बिन है हमारे स्क्रीन पे, इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और इसको हम क्या करते हैं, ओपन कर देते हैं। ओपन करते हैं, जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पे एक आर आर नाम का folder है, इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और इसको restore कर देते हैं। अब restore कर देते हैं तो ये folder यहाँ से चले गया। अभी हम इसको क्लोज़ करते हैं। क्लोज़ करने के बाद देखिए यहाँ पे फिर से folder आ गया। अगर इसको delete करना है परमानेंट के लिए तो यहाँ से हम delete कर देते हैं और फिर रिसाइकिल बिन से भी हम इसको delete कर देंगे। देखिए आर आर का folder यहाँ भी है, इसके ऊपर राइट क्लिक किए और फिर से हम इसके ऊपर लेफ़्ट क्लिक करके ये पूछ रहा है हमसे, are you sure you want to permanently delete this folder, क्या आप चाहते हैं कि इस folder को आप परमानेंटली के लिए delete करना चाहते हैं? तो हाँ, यस करना चाहते हैं तो यस कर देंगे। अभी हम देखेंगे यहाँ पे ये वाला folder हमारा नहीं है। अगर हम रिसाइकिल बिन में भी जाते हैं और इस folder को चेक करते हैं तो हमारा ये वाला folder रिसाइकिल में भी नहीं मिलता है। तो ये आज हम लोगों ने क्या-क्या सीखा है, एक folder बनाना, उस folder को delete करना, रीनेम करना, restore करना।